Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे Class9th Maths की बुक का चैप्टर 6 Lines and Angle की एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 5। इससे पहले हम लोग सारे चैप्टर्स और इस चैप्टर की सारी एक्सरसाइजेज वगैरह सब कुछ कवर कर चुके हैं। अब हम लोग इसमें देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये रहा। इसमें हम लोगों को बोला गया है, ये जो हमें फिगर गिवन है इसमें PQ is perpendicular to PS, यानी कि देखो ये है PQ, PQ ये वाली जो लाइन है ये परपेंडिकुलर है किसके, PS के। PQ is perpendicular to PS, ठीक है, PQ is perpendicular to PS और PQ is parallel to SR, PQ is perpendicular to PS, ठीक है, और ये जो PQ है ये पैरेलल है SR के, ठीक है, PQ is parallel to SR, ठीक है, ये वाली चीज़ हो गई। और PQ जो है परपेंडिकुलर है PS के, यानी कि PQ जो आप परपेंडिकुलर आपको साइन दिख रहा है ना, PQ is perpendicular to PS, ये देखो ये 90 डिग्री बन रहा है, और ये जो है PQ is parallel to RS। अब SRQ यानी कि S R, S Q R, sorry, S Q R, ये वाला जो SQR है ये वाला एंगल, एंगल SQR ये क्या है, ये है 28 डिग्री, ठीक है, एंगल SQR क्या है, 28 डिग्री है। हम्म, और हम लोगों को QRT यानी कि QRT ये वाला दे रखा है 65 डिग्री। हम लोगों को एंगल X और एंगल Y इन दोनों Angles की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए काफ़ी सिंपल सा हो जाएगा हमारा, कैसे, क्योंकि इससे पहले जो प्रॉपर्टीज़ हमने ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल और एक ट्रायंगल सम प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी लगेंगी। अब यहाँ देखो हमें पता है कि ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल है, तो जब दो लाइन पैरेलल होती हैं और उसमें ऐसे करके Z करके एक फॉर्मेशन बनती है, तो जो ये वाला Z का ये वाला, जैसे कैसे Z बन रही है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल हो जाता है, ठीक है, तो Z formation बन रही है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा आपस में इक्वल हो जाएगा, यानी कि दिस ये वाला और ये वाला इक्वल है, यानी x plus twenty eight is equals to क्या है, 65 है, यानी कि angle P Q R, P Q R, angle P Q R, ठीक है, एंगल पी क्यू आर ये वाला किसके इक्वल है, एंगल क्यू आर टी के is equals to angle Q R T, ठीक है, ये है x plus twenty eight, ये है 65, तो x की वैल्यू निकल जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी 65 माइनस ट्वेंटी एट। और ये वाला क्यों है, ये है हमारा ऑल्टरनेट, ठीक है, alternate interior angle, alternate interior angle की प्रॉपर्टी यहाँ पर हमने लगाई है। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 15 में से 8 जाएगा तो कितना बचेगा, 5 6 7, और यहाँ पे 5 में से 2 जाएगा तो 3, यानी कि जो x है, x की वैल्यू आ गई 37। तो सिंपली x की वैल्यू क्या आ गई, x हमारे पास 37 आ गया।
अब देखो, अब ये वाला ट्रायंगल है, ये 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 वाला ट्रायंगल है, इसमें P जो है वो 90 डिग्री है, तो angle Q P S, angle Q P S, ठीक है, plus angle P Q S plus angle P Q S और plus angle Q S P, angle Q S P, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 डिग्री। और ये क्या है, angle sum property of triangle, angle sum property, ठीक है, angle sum property of triangle ये होती है कि जो ट्रायंगल के सारे एंगल्स होते हैं उनका सम जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो ये वाला तो 90 डिग्री है, क्यू पी एस तो एक 90 है, और हम लोगों ने पी क्यू एस ये वाला क्यू एक्स की वैल्यू निकाल ली है वो 37 है, और हमें इसकी निकालनी है ये वाले की जो वाई है, तो y is equals to 180 degree. अब 90 प्लस 37 क्या होता है, तो ये हो जाएगा 9 10 11 12 127 plus y is equals to 180 degree. तो y क्या हो जाएगा, y is equals to 180 degree minus 127, ठीक है, 180 डिग्री माइनस 127, तो ये हो जाएगा, आ, ये देखो 10 में से 7 गया बचा 3, 7 में से 2 गया तो क्या बचा, 5 बचा, और 1 से 1 चला गया, यानी कि y की वैल्यू क्या आ गई, y की वैल्यू आ गई 53 डिग्री। Y 53 आ गया, y यहाँ पे हमारा आ गया है 53 और जो x है वो हमारे पास आ गया है 37। तो y क्या आ गया, y हमारे पास आ गया है 53 डिग्री और x हम लोगों के पास आ गया है 37। तो y 53 आया है और x आया है 37। हम लोगों ने क्या क्या किया है, एक, एक तो हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी लगी, एक तो ये लगा है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल कि इसका और इसका जो है ये दोनों इक्वल होंगे, तो इससे x की वैल्यू निकल गई और फिर x की वैल्यू आ गई, ये वाला 90 था तो हमने angle sum property of a triangle से y की वैल्यू भी निकाल ली है। तो ये साइड में सोल्यूशन है, या फिर आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से हम लोगों ने ऐसे करके निकाला, फिर उसके बाद x जो है 37 आ गया था, फिर हम लोगों ने क्यू आर एस निकाल लिया और फिर उसके बाद हमारी आगे की वैल्यू आ गई। तो देखो इस तरीके से हमारा y क्या आ गया, y हमारा 53 आ गया और x हमारा आ गया 37। इस वाले में हम लोगों ने ट्रायंगल सम प्रॉपर्टी लगाई है, कौन सी प्रॉपर्टी लगाई है, इस वाले में हमारी ट्रायंगल सम प्रॉपर्टी लगी है, और ये जो है ये वाला इसमें ये हम लोगों ने alternate interior angle x plus one twenty eight, देखो x plus twenty eight is equals to sixty five, x plus twenty eight is equals to sixty five, this is equals to this है, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी 37। फिर उसके बाद जो ये वाला ट्रायंगल है, ये वाला, ये वाला जो ट्रायंगल है, ये वाला जो आ रहा है, इसमें क्या है, ये जो है ये 90 है और x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू 37 है और ये जो y है ये 53 हमारा आ गया इन सब का सम। तो ये हम लोगों का पूरा सोल्यूशन हो गया है। अब हम लोग इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और फिर वीडियो हो जाएगी, मतलब फिर चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, फिर आगे के चैप्टर्स देखेंगे। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.